स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel advocate Deep legal hub में। आज का ये केस हमारा चार सौ अंठानवे एक एक के एक फैसले से संबंधित है। इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ ऐसी बातों की जानकारी दी जाएँगी जो कि आपकी फैमिली के लिए लाभकारी हो सकती है या उस, इसके माध्यम से आपको जो सूचना दी जा रही है, जो आपको बताया जा रहा है, वो हो सकता है कि आपके केस में कहीं ना कहीं काम आ सकता है। अगर आपका केस ऐसा है जिसमें आपके साथ साथ आपके घर में किसी को भी आरोपी बनाया गया है, जैसे कि आपका भाई हो, आपकी माँ हो, आपकी बहन हो, या इन लोगों को अगर आरोपी बनाया गया है आपके केस में और उनके संबंध में जो आरोप बताए गए हैं उसके लिए किसी भी तरह का कोई भी सबूत नहीं दिया गया है या फिर केवल एक आरोप लगा दिया गया है, उसके बारे में कोई भी ऐसे तथ्य नहीं दिए गए हैं जिनसे ये सिद्ध हो सके कि वो आरोपी हैं। आज का ये वीडियो हमारा DEEPAK SHARMA VS STATE OF HARYANA के निर्णय से संबंधित है। इस निर्णय के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, इसकी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। जब भी 498A का केस होता है तो वह, वहाँ पर 406 भी साथ में लगाया जाता है। आप अक्सर ही आप ऐसे केसेस देखेंगे जिसमें 498A के साथ साथ धारा 406 का भी यूज़ किया गया है। उसमें जो आरोपी बनाया गया है तो आपको केवल धारा 498A में ही नहीं बनाया गया है, आपको आपके ऊपर और आपकी फैमिली के ऊपर जो आरोप लगाए गए हैं वो धारा 406 में भी लगाए गए हैं। अब ये धारा 406 क्या है? तो धारा 406 अमानत में खयानत की बात करती है। अमानत में खयानत का मतलब क्या है? अमानत में खयानत का ये मतलब है कि इसके माध्यम से आपके ऊपर ये आरोप लगाया जाता है और आपकी फैमिली के ऊपर ये आरोप लगाया जाता है कि आप लोगों ने पत्नी का या घर की बहू का गहना अपने पास रख लिया है, जबरदस्ती जो गहने हैं उसको आपने अपने पास रख लिया है, या स्त्री धन को जो भी चीज़ें जो विवाह के वक्त में दी गई थी, जो गिफ्ट की गई थी, उन सारी चीज़ों को आप लोगों के द्वारा रख लिया गया है जबरदस्ती। तो यहाँ पर क्या, अ, कौन सी धारा लगती है? तो धारा 406 लगती है। अब ये धारा 406 अमानत में खयानत की बात ही करती है। क्यों करती है? क्योंकि ये साफ तौर पर ये कहती है कि किसी की चीज़ों को जबरदस्ती अपने पास रख लेना, बिना उसकी इजाज़त के जबरदस्ती उससे उसकी चीज़ों को आप अपने पास रख लेते हैं, तो यहाँ पर धारा 406 का यूज़ होता है। इस केस में यही आरोप लगाया गया था अपनी सास पर और अपने देवर पर। केस में जो चार्जेस जो लगाए गए थे सब पर, तो उसमें जो चार्जेस लगे थे वो धारा 406, धारा 34, धारा 323, धारा 498A और धारा 506 के अंतर्गत आरोप लगाए गए थे। मतलब इतने सारे धाराओं के अंतर्गत आरोप लगाए गए थे, इतने सारे धाराओं के अंतर्गत मुकदमा दर्ज कराया गया था।
धारा 406 के अंतर्गत सास और देवर के ऊपर ये आरोप लगे थे कि उन्होंने गहने को रख लिया है। अब यहाँ पर जो आरोप लगाए गए थे उसमें जो एक जो एक मेन पॉइंट ये होता है कि जो आप गहने रखते हैं उसे आप जबरदस्ती रखते हैं तब तो धारा 406 लगती है कि आपने क्या किया कि आपने जबरदस्ती मांगे मांगने पर भी आपने वो गहने नहीं दिए, आपने वो स्त्रीधन नहीं दिया, आपने जबरदस्ती उसको अपने पास रख लिया, तो धारा 406 ऐसी कंडीशन में लगती है। यहाँ पर क्या कहा गया कि गहने जो रखे गए हैं देवर के द्वारा और सास के द्वारा वो रख लिए गए हैं। इस बात का कहीं भी याचिका में जिक्र नहीं था कि जबरदस्ती गहनों को रखा गया है। आरोप बन गए धारा 406 में। देवर जो कि अमेरिका में जॉब करता था, टेक्सास कंपनी में वहां पर वो जॉब करता था। अब चूंकि धारा 498A, धारा 406 और कई सारी धाराओं के अंतर्गत आरोप बनाए गए थे, सारी धाराओं के अंतर्गत जो मुकदमा किया गया था तो उसमें इन लोगों को आरोपी बनाया गया था। तो देवर बाहर जॉब करता था, उसके लिए क्या याचिका, क्या आदेश क्या पारित किया गया कि वो बाहर नहीं जा सकता था, पासपोर्ट को जब्त कर लिया जाए, जब तक पूर्व अनुमति न मिल जाए तब तक वो बाहर देश छोड़ करके वो बाहर नहीं जा सकता था। इसके खिलाफ देवर ने याचिका दायर की, अपील की, इस फैसले के खिलाफ, इस आदेश के खिलाफ अपील की कि उसे बाहर जाने की अनुमति दी जाए, क्योंकि चूंकि वो 9-10 साल से बाहर रहता था तो उसे अपनी कंपनी में फिर से अपनी जॉब को शुरू करने जाना था। तो <coughs> उसने इसके लिए अपील किया और जब पूरे केस पर जब सुप्रीम कोर्ट ने रुख किया तो सुप्रीम कोर्ट का ये कहना था कि केवल सुरक्षा की दृष्टि से अगर आप आभूषणों को अपने पास रख लेते हैं तो <coughs> 498A के अंतर्गत ये क्रूरता नहीं माना जाएगा। मतलब कि अगर जो गहने रखे गए हैं वो आप उनको इस वजह से रखा गया है कि उनको सुरक्षित रखा जा सके, तो ये क्रूरता की श्रेणी में नहीं आता। धारा 498A में क्रूरता कब आती है, कब बात होती है? ये तब होती है कि जब आपने जबरदस्ती स्त्री धन को अपने पास रख लिया है। तो केवल अगर आप सुरक्षा की दृष्टि से रख रहे हैं तो ये क्रूरता नहीं माना जाएगा। इस अपील में जो संक्षिप्त जो प्रश्न था वो ये था कि क्या अपीलकर्ता को वैध पासपोर्ट, वीजा और अन्य आवश्यक दस्तावेजों के अधीन विदेश यात्रा पर केवल इस आधार पर पाबंदी लगाई जा सकती है और उसके मौलिक अधिकारों को केवल इस आधार पर छीना जा सकता है कि <coughs> उसे आरोपी बनाया गया है ऐसे केसेस में जहां पर आरोप भी सही तरीके से सिद्ध नहीं हो रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो पंजाब हाई कोर्ट जो आदेश था पासपोर्ट को जब्त किए जाने का और बिना पूर्व अनुमति के विदेश न जाने का, उसे रद्द करते हुए कहा कि आप ऐसे आरोपों के माध्यम से, आप जहाँ पर आरोप सिद्ध भी नहीं हो रहे हैं, जहाँ पर इस बात का भी कहीं जिक्र नहीं किया गया है कि जो गहने रखे गए थे वो जबरदस्ती रखे गए थे, तो आप इस आधार पर केवल किसी भी व्यक्ति को उसके मौलिक अधिकारों से वंचित नहीं कर सकते हैं। और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने इस बात की अनुमति दी कि जो शिकायत करता है, जो अपील कर, जो अपील करता है, वो उसे अनुमति दी जाए, अनुमति दी गई कि वो अपनी जॉब को फिर से स्टार्ट करने के लिए वो अमेरिका जा सकता है और इस तरह के बंधन नहीं लगाए जाने चाहिए। तो इस केस के माध्यम से आप, अगर आपके साथ भी इस तरह का कोई भी केस हुआ है, आपको भी अगर इस तरह के केसेस में कहीं भी आरोपी बनाया गया है, या अगर आपका केस भी ऐसा है जिसमें आपको ये लगता है कि वो आरोप सिद्ध नहीं किए गए हैं, तो आप उस आधार पर आप चुनौती दे सकते हैं, आप अपील कर सकते हैं और अपनी बात को अगर आप रखते हैं कोर्ट में और अपनी बात को अगर आप रखने में सक्षम हो जाते हैं, मतलब आप कोर्ट को ये समझाने में सक्षम हो जाते हैं कि आप जो अपील कर रहे हैं वो बिल्कुल ही सही है, तो आपको भी ऐसे केसेस में राहत जरूर मिलेगी। तो आपके भी जो केस के पॉइंट्स होते हैं, जो छोटे-छोटे पॉइंट्स होते हैं, उन्हें आप निकालना सीखिए और उन्हें देखना सीखिए कि वो कहाँ तक आपके केस को वीक बना सकते हैं और आपके फेवर में कितना केस उससे स्ट्रांग बन सकता है। वीडियो का, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको केस जजमेंट का नाम मिल जाएगा। अगर आप उसे चाहेंगे तो आप गूगल पर सर्च करके आप उसका पूरा साइटेशन आप निकाल सकते हैं और आप ज़रूरत पड़े तो आप अपने केस में उसका यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि वीडियो में बताई गई जानकारी आपके समझ में आई होगी। अगर आपको इससे संबंधित कोई और जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं।